हाय दोस्तों, किसी ने मुझे कमेंट करा था कि आप टू बाई टू क्यूब को सॉल्व करना सिखाइए। तो आज मैं आपके साथ आ चुका हूँ टू बाई टू क्यूब को सॉल्व करने की वीडियो के साथ। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको थोड़े बेसिक नोटेशन बता देता हूँ। तो फिर टू बाई टू को सॉल्व करने के लिए सबसे एक चीज़ सबसे ज़रूरी होती है अपोजिट। जैसे कि ब्लू कलर के अपोजिट होता है हमारा ग्रीन, और उसके बाद ऑरेंज कलर के अपोजिट होता है रेड, और उसके बाद व्हाइट के अपोजिट होता है येलो। और मैं आपको two by two Rubik's cube की जो एल्गोरिथम मैं आपको सिखाऊँगा, उसके लिए आर यू प्राइम में जो बोलूँगा आप वो समझ नहीं पाएँगे, उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ कि ये क्या होता है एल्गोरिथम। देखिए, अगर हम लोग राइट को अपसाइड लेंगे तो इसे हम लोग बोलेंगे आर, और अगर हम लोग आर को डाउन साइड लेंगे तो इसे बोलेंगे आर प्राइम. अब लेफ़्ट का इसका उल्टा होगा, हमने आर को ऊपर करा तो इसे बोलेंगे थे हम लोग आर. अब हम लोग लेफ़्ट को नीचे ले जाएँगे तो इसे हम लोग बोलेंगे एल, और अगर हम लोग एल को ऊपर, लेफ़्ट को ऊपर ले जाएँगे तो फिर से बोलेंगे एल प्राइम। अब ऐसे ही आपका अप का भी, अगर आप अप को अपने लेफ़्ट साइड में ले जाएँगे तो इसे बोलेंगे हम लोग यू, और अगर आप अपने अप को मतलब यू को अपने राइट साइड ले जाएँगे तो इसे बोलेंगे हम लोग यू प्राइम. इसी का उल्टा डी का मतलब डाउन, अगर आप डाउन को राइट साइड ले जाएँगे तो इसे बोलेंगे डी, और अगर आप डाउन को लेफ़्ट साइड ले जाएँगे तो इसे बोलेंगे हम लोग डी प्राइम। अब ऐसे ही आपका फ्रंट का, अगर आप फ्रंट को क्लॉकवाइज घुमाएँगे तो इसे बोलेंगे हम लोग एफ़, और अगर आप इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाएँगे तो इसे बोलेंगे हम लोग एफ़ प्राइम। इसी का उल्टा हमारा बी का होगा। अभी हमने एफ़ को इस तरफ़ घुमाए थे, हम लोग इसे बोलते हैं एफ़। अब हम लोग अपने बैक को अपने लेफ़्ट साइड घुमाएँगे तो इसे बोल मतलब एंटी क्लॉकवाइज घुमाएँगे तो इसे बोलेंगे हम लोग बी, और क्लॉकवाइज घुमाएँगे तो इसे बोलेंगे बी प्राइम। अब ये थे हमारे टू बाई टू क्यूब के थोड़े बेसिक नोटेशंस। तो चलिए अब इसको सॉल्व करना सीख लेते हैं। सॉल्व करने से पहले मैं इसको अनसॉल्व कर लेता हूँ ताकि हम लोग इसको सॉल्व। तो अब मैंने इसको अनसॉल्व कर लिया है और अभी चलिए हम लोग देखते हैं कि इसको कैसे सॉल्व करना है। तो अगर आप अपने क्यूब को घुमाएँगे तो आपको यहाँ पे एक व्हाइट मिलेगा, आपको दो व्हाइट भी मिल सकते हैं, पर अभी मैं एक व्हाइट है तो फिर मैं इस व्हाइट को लूँगा। आप कोई भी कलर ले सकते हैं, मैं तो व्हाइट यूज करता हूँ। अगर आप मुझे फॉलो करेंगे तो फिर आपको आसानी रहेगी। अब उसके बाद आपको यहाँ पे कोई व्हाइट ढूंढना है। तो आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पे एक व्हाइट है, कभी वो व्हाइट यहाँ पे भी हो सकता है, यहाँ पे भी हो सकता है, कहीं पे भी हो सकता है। अब मेरा यहाँ पे है, मैं इसको भी करना सिखा दूँगा। अभी आगे चलते हैं। अभी हम लोग को इसको ऊपर लाना है। तो ऊपर लाने से पहले हम लोग इसको ऐसे घुमाएँगे तो फिर यहाँ पे ऐसे ये मैच हो गया। देखिए इसके साइड में क्या था, ग्रीन, और अब ये यहाँ पे व्हाइट था, यहाँ पे ग्रीन था, तो आपको ग्रीन से ग्रीन को मैच कर लेना है। फिर इसके बाद आपको अपने क्यूब को ऐसे पकड़ लेना है और उसके बाद करना है R prime D prime R D. तो आपने देखा कि हमारे पूरा यहाँ पे आ चुका है। और अब हमारा एक नीचे है, देखिए यहाँ पे हमारा एक नीचे है। अभी आपको नी, इस नीचे को ऊपर लाने के लिए अभी मैं आपको सिखाऊँगा और मैं इसके लिए इसको इग्नोर कर रहा हूँ ताकि आप ये इसको ऊपर लाना सीख पाए। तो इसके लिए ऊपर लाने के लिए आपको यहाँ पे जगह खाली है, फिर आपको इसको यहाँ पे लाना है। इस लेन खाली है तो फिर आपको इसको यहाँ पे लाना है। फिर इसके बाद करना है R prime D prime R D. तो जैसे कि आपने देखा ये हमारा यहाँ से ऊपर आ चुका है। अब इसके साइड में क्या है, ब्लू। अब आपको ब्लू को ब्लू से मैच करना है। तो फिर अभी हमारे यहाँ पे कहीं ब्लू है ही नहीं जिससे हम लोग मैच कर पाए। तो फिर मैंने जैसे कि आपको बताया था कि अपोजिट डायरेक्शन बताई थी मैंने आपको, उसी को यूज करके हम लोग इसको करेंगे। तो फिर ग्रीन के अपोजिट क्या होता है, ब्लू। तो फिर अब हम लोग इसको अपने सामने लाएँगे और यहाँ पे हम लोग ब्लू समझेंगे क्योंकि ग्रीन के अपोजिट ब्लू होता है ना, तो फिर यहाँ पे हम लोग ब्लू समझेंगे, ये हमारा ब्लू हो गया। फिर उसके बाद आपको अपने यहाँ पे पकड़ना है, उसके बाद करना है R prime D prime R D, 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 R prime D prime R D. तो जैसे कि आपने देखा हमारा R prime D prime R D करने से ये हमारा पूरा यहाँ पे सॉल्व हो चुका है।
तो अभी तक आपने इसको ऊपर से यहाँ पे लाने का नहीं देखा तो अभी मैं इस व्हाइट को आपको समझाने के लिए इसको यहाँ पे ला देता हूँ। मैंने आपको इसको समझाने के लिए यहाँ से यहाँ ला दिया है और अब हम लोग इसको यहाँ से ऊपर लेकर आ जाएँगे। तो इसकी एल्गोरिथम चलिए देखते हैं। इसकी एल्गोरिथम भी R prime D prime R D है। R prime D prime R D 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 तो जैसे कि आपने देखा, ये हमारे यहाँ से यहाँ पे आ चुका है R prime D prime R D करके, और अब हमारी पूरी फ़र्स्ट लेयर सॉल्व हो चुकी है। आप जैसे कि देख सकते हैं। तब चलिए अपनी सेकंड लेयर सॉल्व करते हैं। अब इसकी सेकंड लेयर बनाने के लिए आपको अपने क्यूब को उल्टा कर लेना है और उसके बाद आपको यहाँ पे एक येलो दिखेगा। अगर आप कोई और कलर से बना रहे हैं तो आपको उसका अपोजिट कलर मिलेगा। जैसे कि ऑरेंज बता दूँगा तो ऑरेंज का अपोजिट रेड होता है तो आपको यहाँ पे एक रेड मिलेगा। मैं व्हाइट बना तो व्हाइट का अपोजिट येलो होता है तो मुझे यहाँ पे एक येलो मिला और कभी कभी वो मिलता नहीं है तो फिर आप वो डायरेक्ट जो मैं आपको एल्गोरिथम बना, बताने जा रहा हूँ, वो करिए तो फिर आपका वो आ जाएगा। तो चलिए देखते हैं वो एल्गोरिथम क्या है। तो मेरे पास एक है, अभी मैं इसको अपने लेफ़्ट साइड में रखूँगा और उसके बाद वापस से R prime D prime R D लगा दूँगा। तो फिर लगाते हैं R prime D prime R D R prime D prime R D तो जैसे कि आपने देखा हमारी ये दो आ गए और अभी हम लोग को ऐसे नहीं करना है, अभी हम लोग को अपने इसको यहाँ पे अपने अपने लेफ़्ट साइड ला देना है। और आप देख रहे होंगे कि हमारा जो अभी हमने फ़र्स्ट लेयर बनाई वो खराब हो रही है, उसको आपको नहीं देखना है। ये वाले एल्गोरिथम लगा के आपका वो वापस से सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए आप आगे क्या करते हैं। R prime D prime R D R prime D prime R D फिर वापस से अपने लेफ़्ट साइड में R prime D prime R D R prime D prime R D तो जैसे कि आपने देखा, ये हमारे पीछे का सॉल्व हो गया और यहाँ पे भी सॉल्व हो चुका है और अब हमारा यहाँ पे बचा है। तो चलिए अब इसको सॉल्व करना देखते हैं। पर देखिए, ये जो अभी हमने इसको सॉल्व करा है कभी कभी ये ऐसे दो होते हैं तो फिर आपको इसको ऐसे दो होते हैं बस, और यहाँ पे कोई और कलर होता है और यहाँ पे ओनली येलो होते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पे R prime D prime R D करना है, फिर दो बार घुमाना है, फिर इसके बाद R prime D prime R D कर लेना है, फिर आपका वो भी सॉल्व हो जाएगा। और कभी कभी यहाँ पे भी दो होते हैं और कभी कभी यहाँ पे तीन होते हैं।
तो चलिए अब हम लोग इस यहाँ इसको सॉल्व करना सीखते हैं। तो अब इसको सॉल्व करने के लिए आपको इसको मैच करना पड़ेगा। तो फिर ये देखिए, यहाँ पे हमारा ग्रीन है। अभी हम लोग इसको ग्रीन से ग्रीन मैच कर दिया और हमारा कुछ ऐसे करके पैटर्न बन गया। अब उसके बाद आप यहाँ पे रख के ये वाले एल्गोरिथम लगा सकते हैं या यहाँ पे। तो जैसे कि मैं यहाँ पे ऐसे रख के बना लेता हूँ, उसके बाद आपको ये अलग एल्गोरिथम है, इसके बाद आपको ये वाले ये वाले एल्गोरिथम लगाने हैं। देखिए। L prime U R prime D two D two का मतलब आता है आपको डी को दो बार घुमाना है, उसके बाद आर फिर यू फिर आर प्राइम फिर डी टू फिर are to are to का मतलब दो बार वापस से घुमाना वन टू और उसके बाद आपको इसको अपनी जगह पे वापस से ला देना है। तो आपका ऐसे करके कुछ बन जाएगा, ये देखिए, अब ऐसे करके बन गया। और कभी कभी हम लोग इसको सॉल्व कर रहे होते हैं, बस यही बना रहता है बस। और उसके बाद अब मैं आपको थोड़े थोड़े लोगों का बस यही बना हुआ होगा। तो अब मैं अगर आपको ये बना है तो फिर अब मैं आपको बता देता हूँ कि इसको इसको कैसे सॉल्व करते हैं। और अगर थोड़े हम, अब मेरा अभी ऐसे था और ऐसे था, तब ये हमारे ऐसे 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 हो चुका है, ऐसे। और अब हम लोग इसको से सॉल्व करके अपने इसको पूरा यहाँ से सॉल्व कर देंगे। उसके बाद हमारा पूरा two by two cube solve हो जाएगा। तो फिर इसके लिए आपको यही वाली एल्गोरिथम जो मैंने आपको बताई, वही वाली वापस से लगानी है। तो फिर L prime U R prime D two R U prime R prime D two R two. उसके बाद आपको अपने क्यूब को यहाँ पे ला देना है। उसके बाद करना है यू प्राइम. तो दोस्त तो जैसे कि आपने देखा हमारा पूरा का पूरा क्यूब सॉल्व हो चुका है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगी तो इस वीडियो को पसंद आने में इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल का बटन सेलेक्ट कर लीजिए। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए कुछ बहुत।